तो सबसे पहले हम अर्वी के पत्ते ले लेंगे और अर्वी के पत्तों के अंदर ये इस तरीके से जो धागे रहेंगे उनको निकाल लेंगे और इसी प्रकास सारे पत्तों के जो धागे हैं निकाल के पत्तों पे हम एक बार हलकी हाथों से बेलन चला लेंगे जिससे की जो य करेंगे तो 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 आप अरपते को लिजिये और उस पे बेलन रहल के आतों से चला लिजिए तो यह पत्ते की जुनासे है यानि की यह जो लाइने है यह हलके हलकी सॉफ्ट हो जाएंगी और जब आप फोल्ड करोगे तब यह आचानी से मोड़ जाएगी तो इसलिए हम य क्यों चला रहे है यह जो है इनकी जो यह पत्ते की वेंज है यह नसे बोल लीजे वो सॉफ्ट हो जाएंगी और यह अच्छे से फोल्ड और डोल हो जाएगा यह पत्ते इसलिए अब एक स्टीमर ले लूँगी स्टीमर के अंदर मैं पानी चड़ा दूँगी तो मैंने पानी ले लिया है आपके पास स्टीमर है तो आप स्टीमर ले लीजे उसको पानी को उबाल अब एक बाूल में बैसन ले लिया है, एक कप से देल कप, फिर अजवाइन डाल दी है, अजवाइन डालने के बाद मैंने डाला है तिल, तिल डालने के बाद मैंने डाला है, इसमें सॉट पाौडर, फिर इसके बाद मैे तेपा है इसमे नाल मिर्च लाज मिर्च डालने के बाद मैँ डाला है healthy powder healthy powder डालने के बाद मैँ डाला है dhannya powder dhannya powder डालने के बाद मैं डाला है इसमें थोड़ा सा ग December मसाला फिर उपक डाला है मैने चौप किया हुआ LA सीरियसं से चाइशं't के द वासे दिधने थोड़ा तर रसन द भी और दील आयगी बेगज़ ही य०ानी um ग्राला है स्वादनुसान नमक अ धंय में देला है हरीमिर्ची हरी मिर्ची को में अच्ची से क्राइश करके या कि कद्दू कस करके या फिर आप इसको चॉप करके भी डाल सकते हैं फिर मैंने इसमें एक टी स्पून तेल डाला था और इसको मिक्स कर लिया था अब पानी की साहेता से मैं इसका एक बैटर बनाऊंगी जो बैटर बनाऊंगी वो धीरे दीरे पानी डाल के मुझे बैटर प्रिपेर करना है पर याद रखिये पानी थोड़ा थोड़ा यान ही कम कम डालते हुए बैटर बनाना है जो बैटर रहेगा वो थिक बनेगा तो एकदम से ज्यादा पनी पिल्कुल मढ डालिए गा उनी तो आपका जो बैटर है बेसन का वो गवेड़ हो जाएगा जो की हमको— चाहिए नहीं तो इस बात का धि क्योंकि अंत में ऐसा होता है कि वह पानी कम पानी में ज्याधे अच्छा बैटर आपका जितना कम पानी उत्ता आप चलाते जाम और वह अपने आप उसमें जैनरेटर होनी लगती है तो आपको ज़्यादा पानी लगता नहीं है तो कभी भी जादा पानी एकदम से नडालें कम पानी डालते हुए उसका बैटर फॉर्म करें तो यह देखिए इस टाइप का थिक कंसिस्टेंसी का हमको बेसन का बैटर चाहिए जो की हम हमारे अर्बी के पत्तों में लगाएंगे अब मैंने फ्रेश धनिया डाल दिया है इस इसको डाल के मैं अच्छे से गुड मिक्स दे दूगी और बस इस टाइम पे हमारा जो बैटर है वो रीडियो रीडियो गया है और हमार भी के पत्तों पर उसे लगाएंगे तो अब इस बैटर को मैं पत्तों पर अच्छे से फैला लूँगी बिलकुल हलके हातों से स्ञ проб कर अच्छे से पूरे पत्तों पे प्छारा ली तो देखिये इस प्रकार से मैं अब अर्बी के पत्तों पे पेशन फैला लिया है जो रीडियो और बागी सारे जो पत्ते हैं एक के उपर एक करके इस पे मैं रखती जाओंगी पर आप देखिये अब मैंने ये उल्ट रखा है जो पत्ता रखा है तो इस प्रकार से आप एक तरफ रखें फिर उसके अपोसिट direction करके दूसरा पत्ता रखें और इसमें भी बैटर को अच्छे से एक तरीके से एक लेवल करके बेसन को फैला के उस पत्ते को तो इसई प्रकार से मैंने चार पत्तो का प्रेव किया चार अर्वी के पत्ते लिए है उसमें एक एक करके जो बैटर हमने तयार किया था वेसन का वो लगाया है एक जैसा लगाया है पूरे पत्ते में और एक की उपर एक रखते गई हूं मैं तो एक बर हमाई चार पत्तों में लग जाएगा उसके बाद हम इसको फोल्ड करेंगे किस प्रकास से करना है वो देख लीजे मैं सबसे पहले एक उपर से फोल्ड किया और उसको बैसन लगाया है फिर नीचे से फोल्ड किया फिर बैसन का बैटर लगाया है और उसको अच्छे से सील कर दिया है इसी प्रकास से आपको उपर और नीचे साइट से सील करना है फिर तो दूसर भी न उब गर बेड़ पर टापल करुंगे मैं श्यक्के सोराइट तो इसल करना है, जो प्र हिसे एक भरल करना जैगा muchísimo है, अग डायया खिंगा तो दूसरे साइट ने जो फिर तो इन ब्वह नेले कोगना है, तो एक स्कवार खिया तो इसल करना है, तो इसल करना ह तो यार रखिए मैंने चार पत्ते लिए था इसको बैटर से अच्छे से उस पे लगा के उसका रोल बना दियो मैं तो इसी प्रकार से आप अपना सारे बैच तयार कर सकते हैं और एक बार ये इस प्रकार से रोल हो जाए तो आपको इसका जो एंड है या कौन इदम एंड है उसको आप बैटर लगा यासे क्लोस करते हो और इसी प्रकार से अप सारे बैच आप लिए एक बर आप जब रोल करेंगे तो इसके ये जो दोनों कोने ने पे भी बैशन लगा लीजे तो ये अच्छे से तो इसको रहेगा और जब आप इसको फ्राइ करेंगे या फिर शैल देख़ राए करेंगे तो इच्छे से गोल्डन ब्राओं हो जाएगा और अच्छीस पी टेशर देगा और अच्छी देगा तो इस चीज का आप ध्यार में एक च्छे से से इन чो अ जब गएग थावे जाब ईढ़का था जो इसे से वार रख करेंए न दूली लोग करें कम से कम 15-20 मिनिट के लिए और फिर चेक करूँगे कि एच्छे से हमारे जो है यह स्टीम हो गए है कि नहीं और नहीं होंगे तो और थोडी देर करूँगी तो इस तरीके से आप अपने अनुसार चेक कर सकते हैं उसमें बेसन को आप चेक कर ली जगर अगर अच्छे से कुक ह अगर नहीं तो आप उनको और थोडी देर कुक कर लें तो यह आप अपने अनुसार देख सकते हैं तो हमारे जो अरबी के पात्रा है वो अच्छे से स्टीम हो गए है तो मैंनको स्टीमर से निकाल लूँगी और इस प्रकार से उनको हलकी हातों से नाइफ की मदद से काट क कर लूँगी गोला कार में और हमारे जो अरबी के पात्रा है वच्छे से स्टीम हो गए है और मैंनको कट कर रही हूं पीसिस में एक बार ये कट हो जाएंगे पीसिस में तो इसको आप इसी प्रकार से भी खा सकते हैं और अगर आप उसका टीस्ट और भी बढ़ाना है तो एक आप इसका तढ़का प्र्पेर करियो और उसमें इसको अप्ते से शैलो फ्राइ करके भीगा सकते हैं और अगर आप डीफिर करना चाहे तो आप उसको डीफ्राइब कर सकते हैं तो इसी प्रकार से आप सारे पीसिस को कट कर लीजे गोल अकार में और उसके बाद हम देखते हैं कि इसको कैसे शैलो फ्राय करना है और कैसे का एक जो तड़का फ्लेवर रहेगा वो प्रिपेर करना है एक अर्पैन में अरी पाल्म कर तरफ घ्रaiser कम üst नहीं दो अचिछ पर अब06 तरह इवर टोस्ट पिर रoming अगयर तो घ्रीफ करनेन अ ही और अच्छे इस बूलों की शेलो फ्राय प्राय नहीं दो तो कॉम पर आप थे लाने के लिए तोश्ट के तरह ग़ंगी और यह श्यूं अगर थोड़ा बात यूज करना चाहें तो मैं कम से कम एक टेबल स्पून ओल लेके इनको अच्छे से शालो फ्राइ कर लिया था अब जो लोग डीफ्राइ कहाना चाहते हैं वो लोग डीफ्राइ कर सकते हैं उसमें कोई परिशानी नहीं है मुझे करना नहीं था इसलिए मने किया नहीं है तो यह रेकि अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाएगा इस प्रकार से तो मैं सारे बाचिस को अच्छे से शालो फ्राइ कर लूगी और यह देखिए कितने अच्छे से जो अर्वी के पात्र है या पते हैं वो इदम गोल् अर्वी के पात्र हैं वो स्टीम हो के शैलो फ्राइ हो गए और अच्छे गोल्डन ब्राउन हो गए तो इस तेच पर बनाने के लिए सबसे पहले मैं ने पैन में और निया ओल जीरा डाला फिर उसमें कड़ी पता डाला और फिर कश्मीरी लाल मिश डाल दी है और गैस की ज अर फिर मैं डाला है तिल तिल दालने के बाद उसको अच्छे से मैं चला लूंगी और चलाते-चलाते में जो अर्भी के पात्रा है जो को मने शालो फ्राय या डी फ्राय किया था वो इसमें बिलाते हुए उपर से में एक टेबल स्पून नीबू कर रस डाल दूंगी इस स तो आप अपने अनुसार इसमें कोई भी मसाले डाल सकते हैं जिससे आपको जैसे आपको चाहिए बट इसका जो नाच्वल टेस्ट होता है अरवी के पात्रों का वही बहुत अच्छा रहता है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है जो अजिसमें कुछ ऊपर से ने डालिया नहीं तो इसका नाच्वल टेस्स जा सकता है तो इसको ऐसे ही एंजोई करिए शेलो न दी अपर इंजोई करके उसमें यह तड़का प्रेपैर करके इसको इशको ईखले गरम गरम एंजोई किए चाहे के साथ बहुत डिलिशस लगते खाने में मज़ा आता है, इवनिंग स्नाक्स हो या फिर आपका टाइम पास्नाक्स यह बहुलब चलकता है थैंक यू फर वाचिंग बंडला, प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब